हेलो गाइज, ipl2024 का आज सोलहवां मैच खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे से vishakhapatnam में delhi capitals और kolkata knight riders के बीच। इस वीडियो में कंप्लीट आपको इस मैच का इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। स्टैट्स और रिकॉर्ड के हिसाब से बताएंगे किस टीम का पलड़ा कितना ज़्यादा भारी है, प्लस कौन से प्लेयर आज के मैच के अंदर कमाल कर सकते हैं, और प्लस आपको फैंटेसी के टिप्स भी देने वाला हूँ, यानी कि आपको विनिंग टीम के बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। इसलिए एंड तक बने रहना, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचने वाला हो, छोटा सा है, एंड तक देख लो, मैच से पहले मैच के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन ले लो। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं वेदर के ऊपर। vishakhapatnam में आज जो है ना वेदर रहेगा मैक्सिमम है 22 डिग्री सेल्सियस का और मिनिमम है 26 डिग्री सेल्सियस का। उसके बाद जो ह्यूमिडिटी है ना वो 64% का रहने वाला है। इस हिसाब से देखा जाए तो ओस आएगी सेकंड इनिंग्स में। जो भी टीम टॉस जीतेगी अपने पास ये एडवांटेज जरूर रखना चाहेगी, यानी बॉलिंग को ही चुनेगी, क्योंकि बाद में जाकर के बॉलिंग हो जाती है मुश्किल, स्पिनर्स के लिए ग्रिप नहीं मिलता है और बैट पे बॉल अच्छे से आने लगती है, फील्डर्स के लिए भी मुश्किल होता है बाउंड्री के अंदर, इसलिए ये एडवांटेज तो रखेगी जो भी टीम टॉस जीतेगी। फिर अगर हम लोग बात करें हेड टू हेड के ऊपर, दोनों ही टीमें आईपीएल में एक दूसरे के खिलाफ 32 बार फिर चुके हैं, जिसमें से 15 मैच के अंदर जीत मिली है दिल्ली को और 16 मैचों के अंदर जीत मिली है कोलकाता को। कोलकाता का पलड़ा थोड़ा सा भारी हमें नजर आता है एक मैच के हिसाब से। एक मैच जो है ना नो रिजल्ट रहा है, 228 रन हाईएस्ट है दिल्ली का, 210 हाईएस्ट है कोलकाता का, 98 जो है ना दिल्ली का लोएस्ट है और 97 जो है ना वो कोलकाता का लोएस्ट है। हेड टू हेड के हिसाब से देखें तो दोनों ही टीमें बराबर का नजर आते हैं, मतलब लोएस्ट हाई स्कोर के अंदर भी और जीत हार के मामले में भी आईपीएल के इतिहास में अब तक दोनों ही टीमें बराबर का टक्कर देते हुए आए हैं। अब बात करते हैं कौन से प्लेयर आज के मैच के अंदर क्या माइलस्टोन क्रिएट कर सकते हैं। अक्षर पटेल के पास एक मौका है, उनको 39 रन चाहिए आईपीएल में अपना 1500 रन पूरे करने के लिए। उसके बाद sreyas iyer के पास भी मौका है, मतलब टी ट्वेंटी के अंदर अगर वो 8 चौके लगाते हैं आज खेलते हुए तो 450 चौके पूरे कर लेंगे, पूरे ओवरऑल टी ट्वेंटी की बात कर रहा हूँ। नॉर्जी के पास भी उसके बाद मौका है, उनको चाहिए 5 विकेट टी ट्वेंटी के अंदर अपने 150 विकेट कंप्लीट करने के लिए। मनीष पांडे को चाहिए एक कैच टी ट्वेंटी के अंदर 150 कैच पूरे करने के लिए। मनीष पांडे अगर खेलते हुए एक कैच पकड़ते हैं अपने टी ट्वेंटी के ओवरऑल जो करियर है उसमें अपना 150 कैच पूरे कर लेंगे। मिशेल मार्श को 5 छक्के चाहिए टी ट्वेंटी के अंदर 200 छक्के पूरे करने के लिए। गाइस vishakhapatnam के पिच के बारे में बात करें तो ये फास्ट बॉलर और स्पिनर्स दोनों के लिए मददगार रहते हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों को सपोर्ट करती है। हालांकि फास्ट बॉलर को यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज मिलते हैं। एवरेज स्कोर की अगर हम लोग बात करें तो 153 रन का एवरेज स्कोर है, यानी कि बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। ऐसा नहीं है गाइस कि ये बॉलर्स के लिए ही फायदेमंद है या फिर बैटिंग के लिए ही फायदेमंद है। वाइजैग का जो पिच है, ये बॉलिंग भी अगर जो टीम अच्छे से करेंगे ना, अच्छे लाइन एंड लेंथ के साथ, तो वो कमाल कर सकते हैं।
इसलिए बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच आपको देखने को नहीं मिलेगा, बराबर का टक्कर आपको देखने को मिलेगा। इस हिसाब से गाइस अगर हम लोग एक विनिंग टीम निकालने की कोशिश करें फैंटेसी के लिए, कीपर्स के अंदर आप फिलिप सॉल्ट और rishab pant को रख लेना। बैट्समैन लोगों के अंदर David Warner, Venkatesh Iyer, Prithvi Shaw, Shreyas Iyer. Prithvi Shaw से उतना उम्मीदें नहीं है लोगों को, फिर भी आज के मैच के अंदर कमाल कर सकते हैं, अभी तक चले नहीं है उनका बल्ला। ऑलराउंडर्स की सूची में आप सुनील नरेन, मिचेल मार्श और एंड्रे रसेल को रख सकते हो। रसेल को आप कप्तान बना सकते हो। बॉलर्स के अंदर आप खलील अहमद और हर्षित राणा को रख लेना। अगर हम लोग एक अलग स्ट्रेटेजी के हिसाब से एक दूसरा टीम बनाते हैं तो कीपर्स के अंदर इन दोनों का ही रखना, सॉल्ट और rishab pant को। बैट्समैन के अंदर वार्नर, अय्यर, पृथ्वी शॉ को रख लेना और ऑलराउंडर्स के अंदर सुनील नरेन को कप्तान बना सकते हो, मिचेल मार्श को वाइस कप्तान बना सकते हो, एंड्रे रसेल रहेगा, खलील अहमद, हर्षित राणा और मुकेश कुमार। मुकेश कुमार को रखना जरूरी है एक टीम के अंदर, हमने इसलिए नहीं रखा क्योंकि आज वो नहीं चल सकता है ऐसा हमको लगता था, लेकिन मुकेश कुमार के जो स्लोअर वाले वेरिएशन है ना वो कमाल के रहते हैं, आज के पिच के अंदर वो कमाल कर सकते हैं, इसलिए मुकेश कुमार को रखना ज़रूरी है। तो दूसरे टीम में हमने रखा, पहले टीम में हमने नहीं रखा। इस हिसाब से देखना पड़ेगा कि कौन से टीम हमको कितना पॉइंट्स दे करके जाती है। बाकी ओवरऑल गाइज मैंने मैच के बारे में आपको सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया है, स्टैट्स भी बता ही दिया है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी प्रकार से अगर आप डेली मैच के ऊपर वीडियोस देखना चाहते हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।